ट्वीटर ने अपने ब्लू सर्विस गुरुवार को भारत में लॉंच कर दी है Android और iOS वाले मोबाइल यूजर्स को ब्लू सब्सक्रिप्शन के लिए 900 रुपे प्रती महीने चुकाने होंगे वहीं वेब यूजर्स को ब्लू सब्सक्रिप्शन 650 रुपे में मिलेगा अगर वेब यूजर्स सालाना सब्सक्रिप्शन लेता है तो उसे डिसकाउंट मिलेगा उसे 7800 की जगह 6800 रुपे ही चुकाने होंगे एन्नुल सब्सक्रिप्शन प्लान मोबाइल यूजर्स के लिए नहीं है ब्लू सब्सक्रिप्शन में यूजर्स को ट्विट एडिट करने लंबे और 1080 पिक्सल यानि HD क्वालिटी में वीडियो अप्लोड करने रीडर मोड और एक ब्लू चेक मार्क मिलेगा इसके अलावा रिप्लाइं मेंशन और सर्च में प्रियोर्टी मिलेगी समाने यूजर्स से 50% कम एड दिखेंगे और नए फीचर्स में भी प्रियोर्टी मिलेगी सब्सक्राइबर अपना हेंडर, डिस्पले, नाम या प्रोफाइल फूटो भी बदल सकेंगे वहीं सरकारी और मर्टी लेटरल अकाउंट के लिए ग्रेट चेक मार्ग होगा आपके अकाउंट में एक डिस्पले नेम और प्रोफाइल फोटो होनी चाहिए ब्लू सर्विस के लिए अकाउंट पिछले 30 दिनों में एक्टिव होना चाहिए अकाउंट 90 दिनों से जादा पुराना और कन्फाउंट फोन नंबर होना चाहिए प्रोफाइल फोटो डिस्पले नेम में कोई हालिया परिवर्तन नहीं होना चाहिए अकाउंट का मिसलीरिंग होने का कोई संकेत नहीं होना चाहिए साथ ही अकाउंट के स्पैम में शामिल होने का कोई भी संकेत नहीं होना चाहिए ट्वीटर की टीम के रिव्यू करने के बाद ही अकाउंट पर ब्लू चेक मार्ग दिखाई देगा अगर ट्वीटर टीम को लगता है कि सभी एलिजिबलीटी पूरी हो रही है तभी ये चेक मार्ग दिया जाएगा ट्वीटर उन अकाउंट से चेक मार्ग हटा भी सकता है जो ट्वीटर नियमों का उलंगन करते पाई चाहेंगे साथ ही आपको बताया दें कि इलॉन मस्क ने ट्वीट किया है कि हम कुछ महिनों में सभी लेगेसी ब्लू चेक हटा देंगे जिस सरीके से ये ब्लू चेक दिये गए थे वो गलत था मस्क के टेक ओवर से पहले ब्लू चेक मार्ग केवल राजनेताओं, प्रसिद्ध हस्तियों, पत्रकारों और अन्य सार्जनिक हस्तियों के लिए रिजब था इसे लेने के लिए सरकार की और से जारी आईडी जमा करने समयत कई चीज़े शामिल थी ट्वीटर ने पिछले दिनों अमारिका, ब्रिटेन, कैनेडा, आस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड और जपान समयत कुछ देशों में ब्लू सब्सक्रिप्शन सेवाश शुरू की थी इन देशों में ट्वीटर का ब्लू सब्सक्रिप्शन का चार्ज यूजर्स के लिए आग डॉलर प्रती महीने हैं, सालाना सब्सक्रिप्शन लेने पर 84 डॉलर खर्च करने होंगे